Welcome to next exam. आज है 22 January 2022 और 22 January 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने एक्स-रे से कोरोना का पता लगाने की घोषणा की है? तो अभी स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों ने एक नई तकनीक डेवलप की है। इस तकनीक में एक्स-रे से कोरोना का पता लगाया जा सकता है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब स्कॉटलैंड, तो ये है मैप में स्कॉटलैंड। स्कॉटलैंड की कैपिटल क्या है? एडिनबर्ग। स्कॉटलैंड की करेंसी क्या है? Pound sterling. और स्कॉटलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? Nicola Sturgeon. कौन है? Nicola Sturgeon. तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूं, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने एक मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखा है? तो अभी मॉरिशस ने अपने एक मेट्रो स्टेशन का नाम महात्मा गांधी जी के नाम पर रख दिया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। कल मैंने आपको बताया था कि HAL यानी कि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने हेलीकॉप्टर निर्यात के लिए मॉरिशस के साथ समझौता किया। अब मॉरिशस, तो ये है मैप में मॉरिशस। मॉरिशस की कैपिटल क्या है? Port Louis. मॉरिशस की करेंसी क्या है? मॉरिशस रुपी। और मॉरिशस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? प्रवीण जगन्नाथ। कौन है? प्रवीण जगन्नाथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने मौजूदा विज्ञान और प्रौद्योगिकी सहयोग समझौते को 3 साल के लिए बढ़ा दिया है? तो अभी अपने देश भारत और श्रीलंका ने मौजूदा विज्ञान और प्रौद्योगिकी सहयोग समझौते को 3 साल के लिए बढ़ा दिया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब श्रीलंका, तो यह है मैप में श्रीलंका। श्रीलंका की कैपिटल क्या है? कोलंबो और Sri Jayewardenepura Kotte. Colombo commercial capital है और श्री जयवर्धनेपुरम कोट्टे एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। श्रीलंका की करेंसी क्या है? श्रीलंकन रुपी। और श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? महिंद्रा राजपक्षे। अच्छा, श्रीलंका के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? गोटाबाया राजपक्षे।
इस मैप में जो आपको श्रीलंका दिख रहा है, यहां से एक क्वेश्चन बनता है कि इंडिया और श्रीलंका के बीच में कौन सी खाड़ी है? तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में है पाक की खाड़ी। इसे पाक स्टेट या फिर शुद्ध हिंदी में पाक जल डमरू मंडल कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एनएचआईडीसीएल के नए एमडी कौन बने हैं? तो अभी चंचल कुमार एनएचआईडीसीएल के नए एमडी बने। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। ये हैं उन्नीस सौ बानवे बैच के बिहार कैडर के आईएएस अधिकारी चंचल कुमार और यही एनएचआईडीसीएल के नए एमडी बने हैं। अब एनएचआईडीसीएल यानी कि national highway infrastructure development corporation limited, इसके नए एमडी बने हैं चंचल कुमार। अच्छा, एनएचआईडीसीएल की स्थापना कब हुई? 2014 में, और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वीरता पुरस्कार पोर्टल द्वारा आयोजित इंटरैक्टिव वर्चुअल संग्रहालय का उद्घाटन किसने किया है? तो अभी वीरता पुरस्कार पोर्टल के द्वारा आयोजित इंटरैक्टिव वर्चुअल संग्रहालय का उद्घाटन किया है अजय भट्ट ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, अजय भट्ट ये हमारे रक्षा राज्य मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश के बीच आठवीं शासी निकाय की बैठक आयोजित की गई है? तो अभी अपने देश भारत और इजराइल के बीच आठवीं शासी निकाय की बैठक आयोजित की गई। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब इजराइल, कल मैंने आपको बताया था कि एरो थ्री का सफलतापूर्वक परीक्षण इजराइल ने किया। यह है मैप में इजराइल। इजराइल की कैपिटल क्या है? यरूशलेम। इजराइल की करेंसी क्या है? इजरायली न्यू सेकल। और इजराइल के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? नफ्ताली बेनेट। अच्छा, अभी इसाक हर्जोग इजराइल के नए राष्ट्रपति बने हैं। ओफैक 16 नामक एक स्पाई सैटेलाइट लॉन्च किया इजराइल ने। जलवायु परिवर्तन को राष्ट्रीय सुरक्षा का मुद्दा घोषित किया है इजराइल ने। और बड़े पैमाने पर इन्फ्लेटेबल मिसाइल डिटेक्शन सिस्टम का परीक्षण भी इजराइल ने किया है। इजराइल में एक शहर है तेल अबीब, यहां पर एक स्टेट का नाम बदल के गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर के नाम पर रखा गया है। अच्छा, इजराइल की संसद का नाम भी कभी-कभी EXAM में पूछा जाता है। तो इजराइल की संसद का नाम है Knesset, K N E S S E T, Knesset. Next question है, हाल ही में इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने वित्त वर्ष 2023 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया? तो इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने फाइनेंशियल ईयर 2023 में भारत की जीडीपी वृद्धि दर 7.6% रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में इफ्को के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो अभी दिलीप संघानी इफ्को के नए अध्यक्ष बने हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
आप इमेज में देखिए, ये जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ खड़े हैं यही हैं दिलीप संघानी और यही अब इफ्को के नए अध्यक्ष बने हैं। अब इफ्को, इफ्को की स्थापना कब हुई थी? 1967 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली में। और अब इसके अध्यक्ष तो यही बन गए हैं दिलीप संघानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने 21 January 2022 को अपना 50वां स्थापना दिवस मनाया है? तो अभी त्रिपुरा, मणिपुर और मेघालय इन तीनों ने 21 January 2022 को अपना 50वां स्थापना दिवस मनाया। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है, उपयुक्त सभी। इसमें से त्रिपुरा और मणिपुर ये अलग रियासतें थीं जो उन्नीस सौ उनचास में भारत के साथ जुड़ी, और ये जो मेघालय है ये असम का हिस्सा था। ये तीनों ही उत्तर पूर्व पुनर्गठन अधिनियम के तहत 1971 में पूर्ण राज्य बने थे, इसीलिए अभी 21 January 2022 को इनका 50वां स्थापना दिवस मनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहां इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग अथॉरिटी की स्थापना की गई है? तो अभी अरुणाचल प्रदेश में इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग अथॉरिटी की स्थापना की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, बुनियादी ढांचे के विकास में तेजी लाने के लिए अभी अरुणाचल प्रदेश में इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग अथॉरिटी की स्थापना की गई। अब अरुणाचल प्रदेश, तो यह है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? ब्रिगेडियर बी डी मिश्रा। अररिनम जनजाति ये अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। पक्के टाइगर रिजर्व ये अरुणाचल प्रदेश में है। नामदफा नेशनल पार्क ये भी अरुणाचल प्रदेश में है। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। और अभी बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने डेपोरिजो ब्रिज बनाया था अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति जो पुरुष थे इनका भी निधन हो गया है, वे किस देश के थे? तो ये स्पेन के थे। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये थे दुनिया के अभी तक सबसे बुजुर्ग व्यक्ति सैटर्निनो डे ला फुएंते। इनका अभी 112 वर्ष 341 दिन की उम्र में निधन हो गया है। इनको Guinness book of world record में इनका नाम दर्ज किया गया था। अब ये स्पेन के थे, तो ये है मैप में स्पेन। स्पेन की कैपिटल क्या है? मैड्रिड। स्पेन की करेंसी क्या है? यूरो। और स्पेन के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? पेड्रो संचेज। कौन है? पेड्रो संचेज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने किसे 2021 का children word of the year घोषित किया है? तो अभी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने 2021 का children word of the year घोषित किया है एंजाइटी को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रतिष्ठित नासा कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय कौन बनी है? तो अभी जानवी डांगेती प्रतिष्ठित नासा कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय बनी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये है आंध्र प्रदेश की जानवी डांगेती और यही प्रतिष्ठित नासा कार्यक्रम पूरा करने वाली पहली भारतीय बनी है। अब नासा यानी कि National Aeronautics and Space Administration, NASA की स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और नासा के प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Will Nelson. कौन है? Will Nelson. Next question है, हाल ही में ICC men's T twenty international team of the year के कप्तान कौन बने हैं? तो पाकिस्तान के Babar Azam ICC men's T twenty international team of the year के कप्तान बने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने video gaming company Activision Blizzard का अधिग्रहण करने की घोषणा की है? तो अभी माइक्रोसॉफ्ट ने video gaming company Activision Blizzard का अधिग्रहण करने की घोषणा की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब माइक्रोसॉफ्ट, तो माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना कब हुई? 1975 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सीईओ कौन है? सत्या नडेला। कौन है? सत्या नडेला। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कहां पहली बार यातायात के लिए इन्फिनिटी ब्रिज खोला गया है? तो अभी दुबई में यातायात के लिए पहली बार इन्फिनिटी ब्रिज खोला गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में नुसंतारा को किस देश ने अपनी नई राजधानी घोषित किया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर next EXAM सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पे Indresh RC, I N D R E S H R C, Instagram पे Indresh RC सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस हजार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.